हलो फ्रेंट्स, मोस्ट वेलकम, आज आप मेरे साथ अस्तर ब्लाउज की कटिंग और स्टीचिंग देखने वाले हैं, वीडियो पसंद आये तो जो लाइक और शेयर कर दीजेए, आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पली जल्दी से सब्सक्राइब कर इसे हम स्टीचिंग मेरे से वापस अटैच कर लेंगे तो सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे और यह जो कपड़ा है यह मैंने कर लिया फोल्ड और किनोर देख रहे हैं आप साइड में और यह मैंने फोल्ड किया है 10 इंच में क्योंकि हमारा जो चेश्ट है 34 उसका 1 फोल्ट होता है 8.5 और 5 इंच मैंने मार्जिन आड़ करक इसको डिबल फोल्ड में लिया है अब 13 इंच हमें बनाना है तो यह लेंगे हम 14 इंच एक इंच जादा अब देखिए सबसे पहले हमें देखना है शोल्डर तो शोल्डर है हमारे 14 इंच यानि उसका हाफ हो जाता है 7 इंच अब यह 7 इंच हमें लेना नहीं, अगर बॉट नेक है तो 7 लेना है और अगर बॉट नेक नहीं, यह पीछे नेक है, तो जैसे 9 इंच नेक है, तो पीछे जो हमने शोल्डर लिया है, उसमें से हमें 52 इंच कम करना है यहाँ पर हमें आर्म हो लेना है, 6 इंच अब हमारा चेश्ट है 34 इंच यानि उसका वन फोर्थ हो जाता है साड़े आठ इंच और ये डैड इंच पीछे बचेगा नेचरली हमने 10 इंच में फोल्ड किया था इसको तो ये अपना आप डैड इंच जो है वो मार्जिन हो जाएगा कमर की साइड में कोई शेप नहीं दे रही हूँ क्योंकि चेश्ट में और कमर में ज़्यादा फर्क नहीं होता है तो वो डाट से कवर हो जाता है यहाँ पर डैड इंच पर एक निशान लगाना है और फिर देना है आर्मोल को गुलाई यहाँ से मैंने नैक की चोड़ाई ली है धाई इंच और यहाँ पर हमें बनाना है नो इंच तो यह मैंने ले लिया है साड़े नो इंच और नीचे से मैंने इसकी चोड़ाई लगभग तीन इंच बराबर ली है और इसको राउन में शेप दे दिया है और यह जाएगा हमारा डार्ट का निशान जो हम पीछे डिजाइन के अकॉर्डिंग भी आगे पीछे कर सकते हैं और हाफ आफ इंच में से में लगानी है अब देखें आगे के लिए हमें वापसे फोल्ड करना है और इसे फोल्ड करना है हाफ इंच जादा में यानि पीछे हमने किया था दस में और आगे के लिए कर लेंगे हम साड़े दस इंच में अब जो पीछ वाला इससा हमने कटिंग किया था, हाफ इंच दूरी जो हमारी ही होती है, हुक पट्टी, तो उसके लिए आप जितना मार्जिन लेते हैं, उतना छोड़ कर पीछ वाल इससे को हम इस पर रख लेंगे, तो यहाफ इंच मैंने छोड़ लिया है साइड में, और एक निशान हो जाएगा गले की तरफ और एक हो जाएगा हमारा आर्म होल के साइड, शोल्डर के साइड में, अब यह दोनों निशान लगाने के बाद में, हम अपनी लंबाई ले लेते हैं, जैसे पीछे हमने 14 इंच लिया था, आगे के लिए हमें 2 इंच जादा लेना है, क्योंकि बैल्ट कटिंग होगा, वापस से वो जुड़ेगा, एक इंच महा चला जाएगा, आर्म होल ले लेंगे हम आदा इंच जादा, और एक जो डाट आजाएगी साइड फिटिंग से, तो यह कुल मिला कर 2 इंच हमने जादा ले लिया, अब हमें इस पीछवाल एसे को हाफ इंच, नीचे के साइड में लेना है, क्योंकि आर्म होल पे जो डाट आएगी, उसे हाफ इंच कम हो जाएगा, तो यह आर्म होल चाप लिया हमने, अब देखते हैं अपना नेक, चोड़ा हमने ले ली है, और लंबाई में हमें बनाना चैंच, यानकी साड़े चैंच ले ले लें गया, और यह जो आर्म होल हमने चाप आई, यह पीछे के लिए है, आगे के लिए हमें इसको हाफ इंच डीप करना है, सिर्फ आफ इंच है, अब देखें, बैल्ट अलग करना है हमें इसमें से, तो यह बैल्ट हम अलग कर लेंगे, तेरा इंच पर, और यहाँ पर बैल्ट का तीकोन आइसा ले लेंगे, पौन इंच, और यह बैल्ट का शेव दे देंगे, पाम अलग करो सकतिद।, बैल्ट वहां है, ne से जीए वहा सकतिदीए करेंखें, यहाँ झाह हैं, लिए आए इसमें का ज आए घुग समस्पता है, कि प्ते ह Belgium से सी वहां करते हैं, अधिके बैल्ट में से हमें एक इंच कम कर लेना है क्योंकि यहाँ पर टक्स आएगा तोसे साब से अधिके टक्स के निशान किस तरह से लगाना है यहाफ इंच मार्जिन हमने छोड़ लिया है अब हमारा चेस्ट है 34 यानि कि यह हमारा 34 और इसका दस्वा हिसा निकालने का मतलब है तीन पंट चार तो यहाँ पर हम यह निशान लगा देंगे लगबग साधी तीन इंच पर और यह जाएगा लंबाई में दो इंच इसके ज़श्ट उपर एक इंच उपर यह मैंने सीधी लाइन कीच लिए और एक डाट आजाएगी हूँख पटी की तरफ से धाइंच पर और यहाँ से डाइड इंच का गैप और यह जो सीधी लाइन हमने कीची थी उसमें हमें थोड़ा सा तिर्चा कर लेना है तीसी डाट हो जाएगी और चौथी डाट जो होगी आर मौल पर होगी चार इंच पर और इसी दूरी में डैड इंच की दूरी पर यह हो जाएगा हमरा चौथा टक्स अब लेना हमें अपनी स्लीव तो स्लीव के लिए पहले मैंने डबल फोल्ड कर लिया है और उसके बाद एक बार और फोल्ड किया है मैंने से यानकि चार फोल्ड हो जाएगा कपड़ा क्योंकि दूरी चाहिए हमें और यह लगबग मैंने साड़े आठ इंच में इसको कर लिया है अब रेके यह हमने लंबाई लिये टोटल साड़े चाह है उसका हाफ कर लेंगे हम लगबग सवा तीन इंच और उस पर हमें एक सीधी लाइन ड्रो करनी है अब आगे की हमारी जो गुलाई है वो है ग्यारा इंच यानकि साड़े पांच इंच तो यह साड़े पांच इंच पर निशान लगा लेंगे और डैड़ इंच मार्जिन जो हमने रखाए बलाउज में वो रखेंगे अब देखें यहां से मैंने साड़े पांच लिया है इसका मतलब इस लाइन पर हमें लेना है सवा इंच जाद़ा यानकि पोने साथ इंच और यहो जाएगा मारा डैड़ इंच का मार्जिन और यह आमने देदिये गुलाई अब आगे के जो दो विस्से हैं उन्हें हम थोड़ा सा डीप लेंगे तो यह गुलाई हमें देनी है अब यह सारे पीस जो है वो साड़ी वाला जो पीस है उस पर रखकर हम कटिंग कर लेंगे थोड़ा सा चारो तरफ से एक्स्ट्रा ही रखें अब पीस जो है झाल झाल तो इस तरह से हमारा ब्लव जो है वो कटिंग हो जाएगा तो फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो कैसा लगा पसंद आए तो जरू लाइक और शेयर कर दीजे और आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पली जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजे साथी बेल एक और भी क्लिक किजिए थैंक्स वो राचिंग झाल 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